So guys, Indian two wheeler market की सबसे ज़्यादा पॉपुलर बाइक Yamaha R15 V4 और R15M, इन दोनों बाइक्स ने अभी KTM को भी पीछे छोड़ दिया है, क्योंकि Yamaha ने R15 V4 के अंदर इतने सारे एडवांस्ड फीचर्स को ऐड ऑन कर दिया है जिससे कि ये बाइक एक फुली लोडेड मशीन बन चुकी है। लेकिन अब बाइक में इतने सारे फीचर्स आ गए हैं जिसके वजह से बाइक का प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है और अभी तक इंडिया में 150 से 160 सीसी सेगमेंट में ऐसी कोई भी बाइक नहीं है जो कि R15 V4 या फिर R15M के साथ कम्पीट कर सके। लेकिन आज हम एक ऐसी बाइक के बारे में बात करेंगे जो R15 V4 और R15M इन दोनों बाइक्स को काफ़ी टफ कंपटीशन दे सकती है और ऑलरेडी इंटरनेशनल मार्केट में इन दोनों बाइक्स को काफ़ी टफ कंपटीशन देती भी है। और इस बाइक का नाम है Suzuki GSX R150। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं इस बाइक के सभी डिटेल्स एंड प्राइस के बारे में और ये bike india में कब तक launch होगी इसके बारे में। तो फिर इस बाइक के बारे में सब कुछ जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखना और अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर सकते हो, क्योंकि हमारे चैनल पर आपको सभी बाइक्स के बारे में वीडियोस मिलती रहती हैं। तो फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज ये है Suzuki GSX R150 और Suzuki ने रिसेंटली ही इसका 2023 मॉडल इंटरनेशनल मार्केट में launch कर दिया है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं बाइक के इंजन के बारे में। तो इसमें आपको 147.3 सीसी का single cylinder liquid cooled fuel injected DOHC engine देखने को मिलता है, जिसकी मैक्सिमम पावर है 19 PS एंड मैक्सिमम टॉर्क है 14 Nm, जिसके साथ 6 स्पीड ट्रांसमिशन है। तो गाइस GSX R150 में DOHC engine है, जबकि R15 V4 में SOHC engine है। एंड इसके अलावा GSX R150 में आपको R15 V4 से पावर भी थोड़ा ज़्यादा देखने को मिलता है। एंड इलेक्ट्रिकल फीचर्स के बारे में बात करें तो इसमें आपको काफ़ी शार्प डिजाइंड LED हेडलाइट देखने को मिलती है, जिसके साथ हैलोजन इंडिकेटर्स हैं। एंड साथ ही बाइक में हैजर्ड स्विच का ऑप्शन भी मिल जाता है। एंड बाइक में फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल है, जिसमें सारे फीचर्स फुली डिजिटल हैं। और इसके 2023 मॉडल में Suzuki ने smartphone connectivity and turn by turn navigation जैसे स्मार्ट फीचर्स को भी ऐड ऑन कर दिया है। एंड बाइक में टेल लाइट LED में है। एंड इस बाइक का सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि इसका वेट सिर्फ 131 केजी है, जिसके वजह से इसका पावर टू वेट रेशियो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है। एंड बात करें टायर्स की तो बाइक में 90 अपॉन 80 सेक्शन का फ्रंट टायर है एंड 130 अपॉन 70 सेक्शन का रियर टायर है, जो कि काफ़ी अच्छे सुपर वाइड ट्यूबलेस टायर्स हैं। एंड इसमें आपको एलॉय व्हील्स का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। एंड इस बाइक में आपको टेलीस्कोपिक फ्रंट फोक्स देखने को मिलते हैं, जिसके साथ रियर में मोनोशॉक सस्पेंशन है। एंड बाइक के फ्रंट एंड रियर में डिस्क ब्रेक्स हैं, जिसके साथ स्टैंडर्ड डुअल चैनल ABS है। एंड अब बात करें डायमेंशन की तो बाइक की सीट हाइट है 785 mm एंड ग्राउंड क्लियरेंस है 160 mm। एंड बाइक की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 11 लीटर्स की। एंड इस बाइक का सर्टिफाइड माइलेज है 49 kmpl का।
तो गाइज ओवरऑल बाइक की परफॉर्मेंस एंड माइलेज काफ़ी ज़्यादा अच्छी है एंड बाइक के लुक्स एंड डिज़ाइंस भी काफ़ी अच्छे हैं। और अगर Suzuki को इंडिया में Yamaha के साथ कम्पीट करना है तो फिर Suzuki को इस बाइक को इंडिया में लेकर आना चाहिए, क्योंकि करंटली इंडिया में Suzuki के पास 150 सीसी सेगमेंट में जिक्सर और जिक्सर SF है, जिसकी परफॉर्मेंस उतनी अच्छी नहीं है। बाइक में पावर भी सेगमेंट के अकॉर्डिंग काफ़ी ज़्यादा कम है, जिसके वजह से Gixxer SF R15 V4 के साथ कम्पीट नहीं कर सकती है। लेकिन अगर Suzuki GSX R150 को इंडिया में लेकर आ जाती है तो फिर ये बाइक R15 V4 को काफ़ी टफ कंपटीशन दे सकती है और एक काफ़ी अच्छा Alternative ऑप्शन भी हो सकती है। और इंटरनेशनल मार्केट में कुछ और भी बाइक्स हैं जो कि R15 V4 का काफ़ी अच्छा Alternative ऑप्शन है और R15 V4 को काफ़ी टफ कंपटीशन देती भी हैं। और वो कौन सी बाइक है उस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, और अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो का लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा, आप जाकर चेकआउट कर सकते हो। और आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस है, Suzuki को इस बाइक को इंडिया में लेकर आना चाहिए या फिर नहीं, ये comment बॉक्स में जरूर बताना। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को Subscribe कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए safe drive and take care.